किसी ने नहीं सोचा था कि इस गरीब बच्चे को indian idol में जगह मिल जाएगी। जी हाँ, ये सच है। मैं आपको वीडियो दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से indian idol में इस बच्चे ने धमाल मचा दिया है और उसके बाद से neha kakkar भी इनकी आवाज़ सुनकर रो पड़ी, इनकी हालात देखकर रो पड़ी और खुद neha kakkar ने इनके लिए जो ऐलान कर दिया है उस ऐलान के बारे में आपको जानना जरूरी है। जी हाँ, छत्तीसगढ़ के सुकमा का रहने वाला ये बच्चा इतना गरीब था कि इनके घर में खाने के लाले थे, लेकिन आज ये लखपति बन गया है। पैसों की बारिश हो रही है, इसके अलावा इनको पॉपुलैरिटी भी मिल रही है। जी हाँ, दौलत और शोहरत एक साथ मिल रही है। मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से इंडियन आइडल शो में neha kakkar इनके गाने सुनकर, इनके हालात को जानकर काफ़ी ज़्यादा दुखी हुई और रोने लगी और उन्होंने इस बच्चे को एक बड़ी मदद दे डाली है। दोस्तों, अगर ऊपर वाला मेहरबान हो तो किस्मत बदलने में देर नहीं लगती। सभी बच्चा पांचवी क्लास में खड़ा होकर गा रहा होगा तो क्या किसी को अंदाजा होगा कि उनका ये वीडियो वायरल होगा, इंटरनेट पर तेजी से वायरल होगा और उसके बाद बादशाह इन्हें बुला लेगा? जी हाँ, किसी ने सपने में भी नहीं सोचा होगा, लेकिन ये चीज़ें अब हकीकत में तब्दील हो गई है। लोग लगातार इनकी तारीफ कर रहे हैं, हर बॉलीवुड सेलिब्रिटी इनसे मिलना चाह रहे हैं, इनके गाने पर लिपसिंग और डांस तक कर रहे हैं और बड़े-बड़े कलाकार ये कह रहे हैं कि यह बच्चा आने वाले वक्त में पूरी दुनिया पर राज करेगा। जी हाँ, चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि किस तरीके से indian idol में इस बच्चे ने गाना गाया है।
Bachpan ka pyar मेरा भूल नहीं जाना रे, जाने मेरी जाने।
तो आपने देखा कि indian idol में यह बच्चा कितनी बेहतरीन तरीके से गा रहा है। ये बच्चा इतना पॉपुलर होगा किसी को पता नहीं था। जी हाँ, इस बच्चे को भी पता नहीं था। indian idol में गाने के बाद बताया जा रहा है कि इसे लाखों के रकम मिलेंगे। पहले भी बादशाह की तरफ से इन्हें पैसे मिले हैं और सीएम बघेल जो कि छत्तीसगढ़ के सीएम हैं, उनकी तरफ से भी इन्हें आर्थिक मदद दी गई है। खुद सीएम साहब इनके घर पहुंचे, इनसे गाना गवाया और उसके बाद वो काफ़ी ज़्यादा मंत्रमुग्ध हो गए और फिर उसके बाद इनकी हालात को देखकर, इनके घर को देखकर उन्होंने आर्थिक मदद दे डाली। दोस्तों, अगर आप इस बच्चे को और ज़्यादा पॉपुलर करना चाहते हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, आगे के अपडेट के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।